तो हम लोग राजनिती करते हैं तो राजनिती प्रति दूनता में हम लोग कोई बहुत जादे बात करें लेकिन असलियत का चाहे हरियाना हो चाहे यहां हो पिछली बार घटना घटी जहां जाती होगी कोई भी जाएगा उसे सम्मान मिलेगा लेकिन ऐसा नहीं है कि टिकेश सा अपना मार्डी उल्टे सिद्धे ब्यान और लोग आजकल उन्हें तारी बजाओंगे और दिखेगा कहां बहुत कुछ का दें लेकिन बहुत ज़्यादे ऐसा नहीं है टिकेश साब एक छोटा सा ब्यान उनमना खिस टिकेश का आपको बता देता हूँ अभी तीन दिन पहल टिकेश साब दरसिल उनकी अपनी पहचानी उल्टा सिद्धा बोलके ही है और कोई पहचान राके इस टिकेश की दो चुनाओं में उन्होंने लोगोंने हैस्ट बता दिया है इसलिए वो क्या कह दे क्या निक है वो अपनी पहचान के लिए कुछ भी कह सकते है लेकिन वो ज क्या कर रहे हैं उन्हें तो मारनी है अपना मार चलिए दोस्तों में इसकार मैं हुरोई शर्मा और आप देखना सुरू कर चुके हैं हिंदुस्तान नाइन और मेरे साथ हैं अभी विरेंदर सिंग जी साथ बार विधायक रह चुके और अभी हाल ही में भार्ची जनता पार करेंगे विरेंदर जी सबसे पहले स्वागत है आपका हिंदुस्तान नाइन पर और आपको हर्दिक बढ़ाई हमारी टीम की तरफ से कि आप एक बार फिर एमल सी चुने गए सर्माजी पहले भी आये थे मैं भी आप कुसम से पहले तो आप यहां आए इसके लिए बहुत बहुत आपको धन्यवाद देना चाहूंगा अभी देख रहे थे आपने भी पूरी मेहनत के साथ हर्याने में भी हर गाहों में जाकर जिस तरह आप लोगों ने काम किया है वह बहुत सराहणी है आपके टीम का काम है वाटस आप हम देखते थे तो जिब खोलते थे गांगां उधर आपने जिस तरह समश्चाओं को उठाया है यह वह अपने आप में बहुत सराहनी है इसके लिए आप यहां ही आपका स्वागत और आपका बहुत बहुत धन्यवाद भ विरेंदर जी ऐसा कोई अभास था कि सरकार आपको चुन लेगी MLC हलाकि बातचीत चल रही थी पहले से देखते थे हम लगातार ये चीद कि आपका नाम कहीं न कहीं आता था अटकले लग जाती थी और फिर कहीं ऐसा कुछ अभास आ रहा था कि नहीं अब की बार तो तै है कि MLC चुल लिया जाएगा कि मैं सबसे पहले तो आज आए चुकि दीपावली का सुब आउसर है और अभी मैं सबसे पहले तो यहां छेदर को और परदेश वाश्यों को बहुत दीपावली की सुब कामना जेते हुए यह भार्चे जंदा पार्टी ने जो कदम उठा है जो ए जिनके द्वारा हमें ये फिर दूसरी बार मुआ जा गाया है MLC से मानदेश परदान मंतरी माने मोधी जी हमारे परदी सद्द्र जी और पार्टी के वितमाम जो जिन्होंने हम पर ये द्रश्टी की है उसके लिए में सबसे पहले तो उनका भी बहुत आभार व्यक्त करता हुँ कि उन्होंने हमें इस लाग समझा और दोबारा फिर हमें जुम्मेदारी दी इसके लिए में उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा जो बिरेंदर जी एक स्वाल मैं आपसे बूचना चाहूंगा हालांकि यहां पर नजर आता है किसान आंदो लंचन दोनों जाती बहुले हैं किसान आंदोलन को लेकर सरकार को निजर आ रहा है कि जाट पहले ही नाराज है तो कहीं लगबग लगबग 444 से सिट्थ हैं उतरप्रदेस में जिन पर गुजर अफेक्ट करते हैं तो उनको साधने के लिए आपको MLC चुना गया और कोई ड्यूटी ऐसी लगाई गई कि अब विरंदर जी आपको MLC चुन लिया है, सरकार में हिस्चेदारी मिल गई है, अब जाइए इन सीट को संभाल लिए. ते के जहां आपने चर्चा की है, आंदोलन की किसान आंदोलन की, किसान आंदोलन तो यही से 1987 में सुरुवा था, में चोहजी मेहंदर सिंग टिकेज ने शामली से ही सुरुवाद के लिए, और हम लोग भी पक्स में थे, हमारी बेहन जी के समय में मायोती जी मुख्य मंत्री तो उन्होंने बहुत बड़ा कदम उठा था, टिकेज साब ने जब व्यान दिये, हम लोगों ने सिसोली में बेटके उसारा आंदोलन का मकाबला किया, टिकेज साब तो सचे इंसान थे, लड़ाई लड़ते थे, लेकिन उसके बात जो आज हम किसान आंदोलन की बात कर रह है, और जो आंदोलन का रूप है, यह कोई आंदोलन है, अगर उन्हें करना था, तो कि राकेश टिकेट और नरेश टिकेट की वो इमेज नहीं है, जो मेहंदर सिंग टिकेट ने जब शुरुबात की थी, इन पर तो दो दो पाल्लियमेंट का चुनाव रड़ दी, असेमली करता हूं, उनका कोई जादे किसान्ज यूनियन का कोई परभावेशा नहीं पड़ेगा, जिससे मुच उनाव में यहां डिस्टर्व करेंगे, उनकी इमेज ऐसी नहीं है, यहां बात कर रहे हैं, आप लोगों ने भी बहुत से गाउं में जाकर में देखा आपका इंटू लोगों के क्या ट्रिकेंट के बारे में किया शब्द रोग इस्ते लोग करते हैं, जाटी गाउं में उनके ए एमेज उनकी है, तो इसलिए आंदोलन है, उनके बैटक आंदोलन कोई सुलोप निखा में थुठcules लड़शाता हूं. अगर उनमें सकती थी रांदोलन करने की थी तो उत्तर प्रदेश तो पश्ची मित्तर प्रदेश दो दिन में सरकार को इना देता है लेकिन नहीं ऐसा नहीं है आंदोलन का कोई यहां विशेश परभाव इस तुनाम में पढ़ने वाला नहीं है क्या लगता है कि जाट वोट बैंक सरकार को मिलता नजर आ रहा है यहां पर देखेगा हालांकि कुछ लोगों का मानना है कि जब से आंदोलन चला है उसके बाद आरेलडी मजबूत हुई है और कहीं ना कहीं आंदोलन के जो पीछे के लोग हैं वो आरेलडी को मजबूत करने क कि लिए उत्रप्रदेश में अंदोलन भी चला रहे हैं कुछ लोग ऐसा भी मानते हैं क्या जाट जो जाती है वो भारतिय जंता पार्टी के साथ आती नजर आ रही है नहीं देखे जहां तक जाट का प्रस्ण है कि शुर्गे चौदी चौण सिंग जीने के समय में जाट ज लोगदल के आड़ में अपना आकर परभाव जमाना चाहती है जैन चौदी जी के बारे में लोगों की जो जाग रुपता है वो चाहते हैं कि हम जो हमारा एक नेतर तो समाप्त हो रहा है उसकी तरफ कहीं ने कहीं थोड़ा उनकी वह है नजर है कि हम अपने नेता को जिंद अच्छा यूनियन का परभाव नहीं है अरलडी का परभाव तो यूनियन अरलडी के सहारे खुद को खड़ा कर रही है इसमें और कोई उनका दम नहीं है यह तो एक बड़ी अलग से तरह की बात आपने बताई कि सच्चा ही यही है कि अरलडी देखेगा विरेंदर सिंग क कि आरलडी में तो दम नजर आता है लेकिन यूनियन में दम नहीं था तो आरलडी और जैन्त चोधरी के सहारे अब यूनियन खुद को उभारना चाहती है यहां पर अपनी मजबूत पकड़ बना दिखाना चाहते हैं हमारी पकड़ है वैसे पकड़ तो नजर भी आती है र इंचाहत में अपना जोला रखके गया था और अब वह अपना जोला वापिस मांग रहा है उसका जोला चेक भी मत करो टटोलो भी मत उसको कुछ ना कुछ बढ़ आगे दे दो हालांकि एक बात और भी मैंने देखी राकेश्टी कैट से लोग परेचित नहीं है से देख लेना तो ये तो मामला कुछ नजर सानी आ रहा है तेकि राकेश्टीकाज जी के बारे में मैं जादे एक और नहीं कुछ कहना चाहता है सब परीचित है हम लोग राजनिती करते हैं तो राजनिती परती दिवनता में हम लोग कोई बहुत जादे बात करें लेकिन अ तो जहां देखा कहां मामला कुछ है वही सी अपना बैठ गये और वही अपना मार्गी उल्टे सी देवियान और लोग आजकल उन्हें तारी बजावंगे और दिखेगा कहां बहुत कुछ कर दें लेकिन बहुत ज्यादे ऐसा नहीं एक चोटा सा ब्यान उन्हें आपकेश् अगिस्तान का मैस था भारत मैचार गया उन्होंने कहा कि भीया यह तो मोदी जी ने मैचरवा दिया हिंदु मुस्लिम कराना चाहते है इसलिए मैचरवा दिया मोदी जी ने वो क्या कह दें ठीकेट साब दसिल उनकी अपनी पैचानी उल्टा सिद्ध बोलके ही है और कोई पैचान राखेश टिकेट की दो चुनाओं में उन्होंने लोगों ने हैस्ट बता दिया है इसलिए वो क्या कह दें क्या निक है वो अपनी पैचान के लिए कुछ भी कह सकते हैं लेकिन वो जो सब दोनों ने इस्तेमाल किया है वो केवल एक मजा के पात्र बने इसमें कोई उसका विशामने नहीं रखता ना कोई उनकी बात को कोई गंभिरता के साथ लेता मैं क्या कर रहे है उन्हें तो मारने है पुछे मारने है चलिए यह अंदोनन कितना लगता है आपको कि आंदोलन जातिगत है क्योंकि मैं पिछले दो महीने ढाई महीने से यहां पर रिपोर मिल मुल जाते हैं नहीं रैसे बाते हैं जातिगत तो कई जब जाओगे कोई यह कर जा लग और से उतर पडेश में अभी चुना भी आरहे कि हम लोग भी घूमते हैं पुरे परदेश में मानने योगी जी आपने देखा वोगा बहुत से जाटों के गाउं में जो जिस तरह के ब्यान मानने योगी जी के समर्थन में आ रहे हैं आप सोच भी ने सकते हर वर का अदमी कि उनके योगी जी की हमें भी बहुत लंबी मेहनत करते होंगे आपने देखा अभी कोरोना की महमारी पुरी दुनिया के अंदर आई उस्तर परदेश में जिस तरह उन्होंने कंट्रोल किया है मेहनत करके कोरोना में सब डरे भी थे लेकिन भूम रहे थे जिले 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 पर उन्होंने प्रोग्राम किया और महमारी क पर प्रदेस में कर साथ कर सर्भ और ववश्ता में किसी से बात करिए अज पैचानता है कानून क्वेशता में आज क्या pist thumb बात कर दिया योगी जो कर दिया हो बीपक से मैं देख रहा हूं गर यहां कांजले के अंदर अभी आवास दिये परधान मंत्री योजना में बिना भेदभाव के अलब संखोकों के हिंदों से जादे मकान बने हैं कोई भेदभाव नहीं करीब 300 मकान कांदले कांदले कस्विक अंदर बने हैं सोचाले दिये गए हैं काओं के अंदर सडकों में आप देखी रहे हैं यहां से दिल्ली जाने के लिए साहनपुर जाने के लिए मैं समयता हूँ जैसे बाइपास का निर्मान होएगा शामली का इस्तिती या यहां के लोगों की यहां से जाने के लिए दिल्ली जाने के लिए सडकों में तूट जाती थी कमर तो आज प्राथमिक्ता है, चाहे वो किसी वर्क का हो, किसी समाज का हो, उनकी प्राथमिक्ता है, मानिये यूगी जी, मानिये मोधी जी, जिस तरह का वातर उन्होंने क्या है, इसमें चाहे यूनियन हो, चाहे विपक्स का गठबंदन हो, चाहे कुछ हो, इसका कोई फरक पढ परियंखा गांदी जी घूम रही है लेकिन घूम तो जब रही जब उजडगा सारा मामला अब घूमने से क्या है राउल गांदी जी की क्या इस्तिती उन्होंने इतनी पार्टी ने पुरे देश के अंदर राज किया और आज उसके बाद क्या इस्तिती कॉंग्रेस की है कितनी सीटे मिली थी मिटिंग तो कहीं भी जाएंगे यहां से बजावे नहर पर यहां भी कठ् इसलिए मेरा तो अपना मानना है गठ्बंदन तो मजबूरी हो रही है अज भी है मानिया ख्लीज जी का और जेंच जी का गठ्बंदन की बात चल रही है लेकिन जिस तरह के गठ्बंदन की बात चल रही है अब तक भी उनके स्वात तकरा रहे हैं इसलिए मैं नहीं मानता क उनके गठबंदन भी कोई सुद्ध गठबंदन होगा उनके स्वार्थ भुसे हुए लाश्ट में सब गठबंदन हो चाहे ये यूनियन हो सब रखे रह जाएंगे और मान ये योगी जी के नाम पर फिर उतर परदेश में 2022 में जार ले रहाएगे अच्छा विरंदर जी आप बराने के लिए लोगों के पास पैसे नहीं है और सिलेंडर भी 900 के पार पहुंच गया महंगाई की देखिए कहा महंगाई पहुंच गई है तो इतने सब होने के बावजूद भी आप समझ रहे हैं कि योगी जी आ जाएंगे सब धरा रह जाएगा लेके महंगाई ये तो ब अभी मान्य योगी जी ने 25 रुबे का भाव भी बढ़ा दिया है तो मैं समय तो महंगाई जो ये छोटी है रहेगी हो तो हर चीज के दाम बढ़ेंगे सब्यों के भी बढ़ेंगे और भी बढ़ेंगे तो उसके साथ बढ़ेंगे लेकिन उनका जादे महत जो आम लोगों क करेंपे भी बीखार हैं वी कानन वॺ स्था bit यह इन बातों पे इतना ध्यशना ढर्य्कर बात माखने पर बात इन तो ले रहे हैं कहीं आपके देखर जाटों के जाटों के लावाले क्याने में नहाशने गने देखे क्या विशार है कि एविशाद में मैं देख रहा था और कई जगे न्ठू देख रहा था हर मानिया योगी जी के नाम का अंडाने रहे हैं तो मैं समझता हूं कि मुझे कोई यसी बात नजर निया ली कि जहां कहीं यह पेट्रूल डीजाल यह तो है करने कोई चुकि सरकार के पास तो यही तो है कहने के लिए और भी कुछ है पेट्र कोई यह कुछ है कानून विवस्ता क्या थी कौनी विरोधी पार्टी से बात कूब करते कहां कानून विवस्ता हमने खराब करें थी हमने परिवारों के उद्धार किये थे आज वे सब लोग जो माफिया थे आज जेलों के अंदर पड़े हैं उनकी संपत्ति कितने करोड़ मानिय योगी जी ने परसो ब्यान दिया तक हम इन पर गरीब लोगों के आवास बनाएंगे तो यह सोच कहां से आएगे यह एक बहुत बड़ा अंतर है मैं छोटी मोटी चीजे यह तो उस्ती रहती है खावरी दाम बढ़गे ने कोई हमारे यहां तो कोई याद करता नहीं पैट्रोल के दाम बढ़ गया आप किसी गाहां में यह विफक सुवारों के पास हो इसके अलावा कुछ है नी डीजल पैट्रोल इन दो के अलावा मुझे तो और कोई मुद्दा इनका नजर निया अग मेंगाई बढ़गी इसके अलावा बताओ तो कोई चीज बैठके करि कोई मुद्दा वर इनके अलावानी है कानुन व्यवस्ता जो मेन है आदमी के लिए सबसे पहले उसका जीवन है सबसे पहले उसके लिए स्विधाएं हैं हम दिल्ली के लिए पांच घंटे में पहुंचते थे छे घंटे लगते ते आज एड़ घंटे के अंदर हम नोड़ लगता है और डिबेट के लिए वी रेड़ी हैं अगर कोई डिवेट करना चाहते है विकासकारियों पर अगर कोई बीजिए तरह की बाते हैं अगर बात करें तो आजम खान के बाद आप सबसे सीनियर है और आजम खान भी आप राजनिती से दूर कहीं नजर आते हैं तो प अगर लोगों के साथ कै लेकिन पूरा जीवन हमने भी देखा है हमने सुर्ग में टेकी कि इमांदारी मेहनत साध़गी उसके बाद बहुत से मुख्यमंतरी हम लोगों ने देख लेकिन मानने योगी यह बेखती तो जहसा व्यक्ती जिनका कोई घर का लालच नहीं अपने पढ़ने का नहीं वही सादिल जी मानदारी वोग जिसतरे 18 महनस करते हैं हम भी देख रहें हैं कहीं-कही मीटिंग करेंगे लगनों करेंगे उसके बाद कहीं-कहीं जिलो के दोड़े करेंगे और फिर न के फिर उसी काम पर लग जाएंगे तो यह तो एक आधर्स के रूम में परदेश को हम लोग देखते नहीं कि हमारा सभाव दूसरा है बना तो उनसे तो सीखने की चीजे मैंने तो चोई साब के बाद के बाद कि मानने योगी जी को देखा है इतनी मानदारी साधगी मेहनत और अपना इसा ब्यक्तित जो इसके गलत काम की कोई गुंजास नहीं है सपस्ट बादिता कोन करे गाइद रहा है कि अगरवाल साब को डिप्टी स्पिकर बना दिया आपने समाजवादी देखती रह गई हमारा नेता उठा लिया किस तरह की राजनिती थी ये अगरणेर जी गया एक प्रंफड होती है कि विपक्ष का डिप्टी स्पिकर होता है अपने अपने फिपक्षवाले को ही अपना बना लिया पहले लिप्टी स्पिकर बना लिए भिर अपना बना लिया कि डिप्टी स्पीकर हमेशा भीपक्स कर रहा है, और और चिम सीमी में अब भी पर्मपरा रही है और उनका लटका है, ठीक है तो उन्हें योग्यता के आधार पे और सब बाते देखते हुए उन्हें डिप्टी स्पिकर बना ये कोई गलत बात ली करें समाजवादी तो धरनागरती रहे गए कि हमारा नेता ही ले गए ये तो उनके पास धरने के अलावा समाजवादी पर और इन पर है का ये बता दिजे इसके अलावा धरने के अलावा कोई बात तो बताओ यूनियान या समाजवादी या वोर जो पार्टी है इनके अलावा इनके पास धरने के अलावा है का भई यही तो करके बेज जेंगे अचा ना तो इसलिए उनका धरना देना बोलना इन बातों की आलोचना करना उनके लिए भी ज़रूरी है वो अपना काम कर रहे हैं सरकार अपनी बहुत बढ़िया तरीके चल रहे हैं आम जनता पसंद कर रहे हैं अच्छे जो और मिर को दिखती है जब मैं जाता हूं गाओं में कहरना क कुछ गाओं है उधर के तो वहां पर कुछ लोगों को लगता है हलांकि लोगों की पहली पसंद आपने जर आते हैं यहां पर उसके बाद कुछ लोग चाहते हैं कि भाईया कहरना सीट से मनीश चोहान कहीं न कहीं आए तो एक नया दाव हो जाए कैंडिडेट पराबर का मि चाहें कि एक कुछ ऐसा लोगों के बीच में है या फिर राजनिती में भी ऐसा कुछ चल रहा है कि मनीश चोहान को कहरा ना कि लिए तियार किया जा रहा है देखे इस पर बारे में हम कोई कमेंड ने करना चाहेंगे यह पार्टी के हाई कमांड का मामला है किसे टिकट दें कि जिस दिन से उन्होंने मुझे MLC बना, हमारे उपर एक बहुत बड़ी जुम्मेदारी उन्होंने दी है, और हम उनमे से नहीं है, हम लोग ने रायनितीमा अगर इसे जिन्दा नहीं रहा जाता है, जब से उत्सम्वारी, जब से रायनितीमा आए, इमानदारी महनत और साध जब से जुम्मेदारी दी, और हम मुझे में तीन बार तो खतुर नहीं चलागा, कल चाकनवाला में अम्रोहा में मेरा प्रोग्राम है, उसके बाद साहनपुर है, चुकि जो जुम्मेदारी उन्होंने दी है, उस जुम्मेदारी बनाना, हमने उन्हें कहा था, यह सीटे, जो हमारी यहां पड़ती है, सानपुर में है, शामली में है, मुझफर नगर में है, बिजनोर में है, अम्रोहा में है, उन्हें हम अपनी जुम्मेदारी का, जो दी है, उसके बदले में, उनकी महनत करके, उफल हम पार्टी को देना हमारी जुम्मेदारी है, इसलिए कल वे कोई भी होचे बढ़ाना हो बहुत से लोग आलोचना करते हैं साब कंडिडेट के सा है यह पार्टी हाई कमान का काम है कि वो सर्वे कराए और सर्वे कराकर वो जिसे जो उप्युक्त कंडिडेट हो से दे हमारा काम तो केराना शामली ठाना भावन मजफ़नगर में इन्हें ज कोई कडिडेट टिगट लेक और से बहुत से दिलवाना अकटवाना हमने के दिया मान्य मुख्यमंदव को यह काम आपका है कौन है आप पार्टी जिसे भी करेगी हम लोग तो उसी को महनत करके उसे जितवाने का काम करेंगे भुप चाहे एभ जने मनिच चोहन को मिले को मिले मिरगांका जी को जिताने का काम करेंगे अनिल को जिसे भी देगी पार्टी टिकट कहीं भी इन में उने हम जिताने का काम करेंगे हमारी कोई पराइटी या कोई हमारा ऐस तक से नहीं है कम किसी के टिकट के बारे में बात करेंगे इसमें कोई हस्कते से पिरेंदर जार कर रहे हैं मैं बैठा हूं मैं भी देख रहा हूं 400-500 लोग जा चुके हैं अपने काम करा कर और ऐसे 400-500 और आना होगा क्या लगता है कि जो विकास के अजेंडे हैं आपने बताया करोना काल में हमने ये सब किया वो किया बहुत सारे काम हुए ये सब मानते हैं उत्रप्रदेश की गुंडा गर्दी कम हुई है ये भी लोग मानते हैं अब लगातार विपक्ष 300 यूनिट बिजली फरी की बात कर र अब अगर उनको इस तरह के लालच दिये जाएंगे कि हम आपको बिजली फ्री दे देंगे जो गन्ना किसान है उनका भी मानना है कि देखो जी पेमेंट की बात हुई थी 14 दिन की पेमेंट नहीं आया है हालांकि कल मैं सिक्का गाउं में था थाना भावन का गाउं है तो ए मेरे को कही नहीं लगी चुभी कि मंत्री हमारे थाना भावन के कन्ना मंत्री सबसे बड़ी वात उसके बात लोगों का पेमेंट नहीं आ रहा तो उन लोगों का रहा है जो मंत्री के नजदी की हैं चाहिए उसमें कोई भी हो किसी भी जाती का हो यह कुछ मामला है क्या इस लीकिस में पेमेंट जो आता है वह तारीक वाई जाता है उसमें यह यह नियाता कौन हमारे नश्दी के कोन महरे खिलाब एक सो चारीस क्रोड का पेमेंट यहां हो चुका है इसे एक जार चुवारीस क्रोड आए तक कुगी गन्य की सप्लाई बहुत बढ़ी है और पेमेंट यह बात सही है कि सरकार का नेनेता भी ब्याज 14 जिनके बाद ब्याज देंगे और यह सब कहीं ने कहीं समें सुगर पेमेंट बात अच्छा है लीकिन कूछ प्रेमेंट मेंने योगी जी nे भी कहता हम बहुत जल्दी पेमेंट करवाएं है और में समयता हूँ कि बहुत जल्दी जो पिछला हमारा पेमेंट है और निश्ची त्रूप से हो जाएगा और आ गे भी है इसमर ही है नWhड़ा पेम कुछ दिखा देते हैं लेकिन बहुत जल्बी मैं समयता हूं सारा भुगतान होगा अभी बैठके कल परसो भी परसो हम लोग बट्टे दे राना जी यह बात आ जाती है इसमें क्या दिखा रहे मैं आज लखनो है कल आएंगे और परसो फिर बैठके एक सुगर फेक्टरी का हम लोग भी बट्टेंगे और डिस्कुर्शन करा जागा कुछ सुगर फेक्टरी का पेमेंट नहीं हुआ सुगर फेक्टरी परसासन भी दवाव डाल रहा है और राना जी का भी अपना मानना है कम निश्टीत रूप से एक हफते के अंदर इनका पेमेंट करवाए गा है यह पाला कैसे देखेंगे किसानों का लाज बताते हैं खेत का highly आ जाता है टीउन चल रहा है नहीं चल रहा है तैन चार महीने चलता है बागी आठ महीने का वो फ्री में भर्ते हैं ॢग सचा ही बहुत वेसी हैं लोग कभी वेसी बात निक गलीकल आक हम जाद को भीन वास्तों मेरा अपना मानना है कि इस मामले में भी बैठके अभी पिछले जिनों बात कर रहे थे योगी जी को कहा तो दो इस समझ्चा है लेकिन मैं समयता हूं विजली के ने करने का उंबना शीमिर के बिल को यह पूरा पीमेंट मिल लगए हूं पहली सरकारों की चर्चा किया कि मैं पहले हैं पहले तो चार जिलुमें बिजिली मिल के थी पांच मैंथा रिखको पहले तो हम लोग भी पुरी ताकत हमें होते भी जोड लगा होते हैं अब तो आम आदमी को बिजली मिल रही है इसलिए है छोटी मोटी यह बात तो रहेंगी लेकिन में मुद्दा है हमारा सबसे बड़ा कानून विरस्ता का है विकास का है और जो गरीबों को जितने मिल रहे है यह चे किसानों जान्यंत्र दिये गए ठीक है आपका सिलंडर का बता रहे हैं लेकिन सिलंडर तो दिये ही है सरकार कोरोना की टाइम में मेह गाई का होगी गरीब लोगों को कितना रासन मिला है तो यह पर्देश के अंदर दिया गा है बाहर करोना में जहां पताई बेढ़ने का काम करें यह सरकार ने तो अपनी जुम्मेदारी जो जिस अस्तर पे जहां सरकार की जवरत पड़ी जो करोना मामारी हो चाहिए उसमें बहार से लाने की वैस्ता हो या जो गरीब लोग हैं मैं देख रहा हूं हमारे आँ गाउं के अंदर प्रधान मंत्री मकान इसमें आये थे नहीं है कोई भी हो ही नहीं है प्रत्याशी बचा हो बहुत गाउं के अंदर नहीं बचे तो यह सब सिधाय सरकार ने अपने अस्तर पर दी है रही यह चोटे मोटे विपक्स बहिए चलेगा उनके पास है ही का और इसके लावा तो उठाएगा लेकिन आम ज ही कुछ है भी दो महिने का टाइम है हम लोगों को जुम्मेदारी मिली है हम लोगों बैठके से नॉर्मल करें अच्छा क्या लगता है सिध पहले से ज्यादा बढ़ पाएंगी भार्तिय जंता पार्टी की उत्तर प्रदेश में यह कम हो जाएंगे लक्स तो हमारा बढ़ाने का है 300 पार करने का है भार्तिय जंता पार्टी का अब इनका गटबंदन क्या होगा किसी स्थिति में लगेंगे यह तो वक्ताने पर पता लगेगा लेकिन मेरा अपना मानना है गर जिस तरह पहले लड़े और यह उसी में रहे तो 300 पार भार्तिय जंता पार्टी करेगी जो मानिया मिश्याजी ने कल दिया है 300 पलस का फार्मला और निश्टी तरूप से यही आएगा गूंदने वैसे फेल हो जाते हैं भार्तिय जंता पार्टी की हर्याना में 75 पार्गा दिया था मनवरलाल दिया थे विदायक नाश्ते थे 75 पार गाना बज्दा रहा चालीस पर अटक गए घॉपी कि लेच हम जानता की बात करें लुपी कि लिकर यहां हम यहां मेरा अपना मानना है के हम लोंग भी गूमते हैं देखते हैं आम जनता की आबाट है उन समeurs चीजहों को जहां किया शिटर थे 술ुटude Chuck lubak क्यों चाहिए बाद मैं सब छीज जह लेका आज सब से पहले जब हो तो सब मुद्न को थेल दों हम ही धूर क्तिन रहे गए कै करेंं कि अब मैं चीज है कानून विकाष थे स्युस्टर याप देख रहे होगे चारो तरफ कु विकाष को रहे कि तो यह इतना विकास कोई कलपना भी नहीं कर सकता कि इसा विकास होगा जी बिल्कुल देखेगा विरेंदर सिंग जी बड़ी सच्चा इसे बात्चीत करते हैं जो चीज होती है उसको मान भी लेते हैं माना है हालंकि बिल जादा है लेकिन उन्होंने बताया कि बिजली बी 18 घंटे मिल रही है पेटोल के रinya जादा है लेकिन पेट्रोल क्या उत्रप्रदेश में व्क वरकर नहीं पढ़ रहा है लोग इहांपर अपनी जान बचाना चाहते हैं में कुंडागर्दी जादा हुआ गरती थी तो अब लोगों की यहां पर जान बची हुई है लोग सुक्षानती से अपने घरों में रह रहे हैं और बाकी विपक्ष की भी उन्होंने सारी बाते बताई आपने सुनी बेबाकी से अपना इंटर्वी उन्होंने दिया मैं हूं आप देख रहे हैं इंदुस्तान नाइं चेह हिंद्धू